सभी को नमस्कार और इस आत्मज्ञान पाठ्यक्रम के तीसरे व्याख्यान में आपका स्वागत है, जिसमें हम एस्ट्रल प्रोजेक्शन या एस्ट्रल अनफोल्डिंग या एस्ट्रल ट्रैवल, जैसा कि हम इसे भी कह सकते हैं, से जुड़ी हर चीज सीखेंगे। हम देखेंगे कि यह किस बारे में है और यह अभ्यास हमारे आंतरिक कार्य के लिए कितना उपयोगी है। हम देखेंगे कि हम इस टूल से क्या कर सकते हैं। साथ ही हम इस अभ्यास के संबंध में मौजूद कुछ गलतफहमियों का भी खंडन करेंगे और इसे प्राप्त करने के लिए विभिन्न तकनीकों को देखेंगे और अभ्यास करने के सभी चरण। आइए समझाकर शुरुआत करें। इसे एस्ट्रल अनफोल्डिंग क्यों कहा जाता है? इसे प्रकटीकरण इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें आंतरिक दोहरे या आत्मा को बाहर निकालना शामिल है। एक शरीर बिल्कुल भौतिक जैसा ही है, जो भौतिक की तरह कोशिकीय प्रकृति का नहीं है, बल्कि आणविक प्रकृति का है। और चूँकि यह एक अलग प्रकृति का है, इसलिए इसमें अलग अलग गुण हैं। उदाहरण के लिए, वो शरीर खींच सकता है और खींच सकता है और फिर अपनी मूल स्थिति में लौट सकता है। इसलिए यदि हम खुले हैं और हम एक उंगली फैलाते हैं, ये जांचने के लिए कि हम भौतिक में हैं या सूक्ष्म में, यदि हम सूक्ष्म आयाम में हैं, उंगली फैलती है। इसके अलावा, इस शरीर के साथ हल्की प्रकृति का होने के कारण हम उड़ सकते हैं, हम दीवारों के पार जा सकते हैं। इसलिए यदि हम सूक्ष्म में हैं और हम कूदते हैं तो हम हवा में तैरते रह सकते हैं, या यदि हम दीवार या किसी वस्तु के माध्यम से जाने की कोशिश करते हैं अपने हाथ से, हम ये कर सकते हैं। और इसे एस्ट्रल कहने का कारण ये है कि इसके साथ हम सभी खगोलीय पिंडों या एस्ट्रो या अन्य ग्रहों की यात्रा कर सकते हैं। एस्ट्रल अनफोल्डिंग कुछ भी असाधारण या अजीब नहीं है। ये वास्तव में एक पूरी तरह से प्राकृतिक प्रक्रिया है जो हर बार तब होती है जब हमारा भौतिक शरीर सो जाता है। हर बार जब हम सोते हैं तो हम सूक्ष्म जगत में चले जाते हैं, जिसे पांचवें आयाम या सपनों की दुनिया के रूप में भी जाना जाता है। और हम आमतौर पर इसे अनजाने में करते हैं, इसलिए यहाँ हम अपने आंतरिक कार्य में आगे बढ़ने के लिए इस उपयोगी अभ्यास का लाभ उठाने के लिए इसे सचेत रूप से करना सीखेंगे। सूक्ष्म जगत में हमें जो भी अनुभव होते हैं, उन्हें हम याद रखते हैं और स्वप्न कहते हैं। जब हम उस सूक्ष्म जगत में जाते हैं, जैसा कि हम आमतौर पर करते हैं, अचेतन अवस्था में हम अपनी इच्छाओं और अहंकार को प्रदर्शित करना शुरू कर देते हैं और साथ ही हम उन सभी चीजों को दोहराना शुरू कर देते हैं जो हमने दिन के दौरान किए थे, भले ही हम जागने पर याद न कर सकें। सबसे आम बात उन चीजों को याद रखना है जो दिन में हमारे द्वारा किए गए कार्यों से मेल नहीं खाती हैं।
कुछ ऐसी चीज जो हमें सूक्ष्म जगत में सचेतन होने में बहुत मदद करेगी, वो ये है कि हम अपनी चेतना को जगाने का प्रयास करें, कि हम पूर्ण ध्यान की स्थिति में रहना शुरू करें और दिन के दौरान इसे न खोएं, और जैसे ही हम नींद के दौरान वही दोहराएँ जो हमने दिन में किया था, निश्चित रूप से दिन के दौरान सचेत और एकाग्र रहने से हमें सूक्ष्म जगत में नींद के दौरान ध्यान की वही स्थिति प्राप्त करने में मदद मिलेगी और इसके लिए हम मनोवैज्ञानिक मृत्यु, डेथ ऑन मार्च के अभ्यास का उपयोग करेंगे। इसलिए हम दिन भर में उन सभी दोषों को दूर कर सकते हैं जो हमें विचलित करते हैं और हमारे मन को भी अस्पष्ट बनाते हैं। और चूँकि हमारी चेतना सोई हुई है, हमें एहसास नहीं होता है कि हम अपने शरीर से बाहर हैं, हमें एहसास नहीं होता है कि हम सपना देख रहे हैं, चाहे सपना कितना भी बेतुका क्यों न हो। उदाहरण के लिए हम किसी को उड़ते हुए देख सकते हैं और हमारे पास नहीं है यह एहसास कि हम सपने में हैं, या कि हम किसी दूसरे देश या किसी अन्य अजीब जगह पर हैं, या असाधारण चीजें कर रहे हैं। हालाँकि बहुत से लोग इसके बारे में सुने बिना भी पहले से ही यह जानकर अनुभव कर चुके हैं कि वे एक सपने में हैं या यहाँ तक कि बाहर जाकर अपने भौतिक शरीर को बिस्तर पर सोते हुए देखा है। कई लोग इसे स्पष्ट स्वप्न देखना भी कहते हैं। हम एस्ट्रल प्रोजेक्शन का उपयोग किस लिए कर सकते हैं? सबसे पहले जब हम सूक्ष्म विस्तार प्राप्त करते हैं तो हमें एहसास होता है कि हम इस भौतिक शरीर से कहीं अधिक हैं। तब हमें एहसास होता है कि इस तीसरे आयाम के अलावा और भी आयाम हैं जिनमें हमारा भौतिक शरीर विकसित होता है। सूक्ष्म जगत में हम जो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं वो असीमित है। आत्मज्ञान के लिए एस्ट्रल अनफोल्डिंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपकरण है। दरअसल हम जो चाहें जांच और जांच कर सकते हैं। सूक्ष्म जगत में हम अपने अमर और शाश्वत अस्तित्व से जुड़ सकते हैं, इसलिए अपनी चेतना के उस उच्च भाग से जुड़कर हम उन अस्तित्व संबंधी प्रश्नों को हल कर सकते हैं जैसे, मेरे अस्तित्व का उद्देश्य क्या है? तारांकन जब हम मरते हैं तो क्या होता है? तारांकन हम अपने पिछले जन्मों की जांच कर सकते हैं। तारांकन हम ये भी जांच कर सकते हैं कि वर्तमान में हम इस चक्र में अपने 108 अस्तित्वों में से किसमें हैं। किसी ऐसे रिश्तेदार या मित्र से मिलें जिनकी मृत्यु हो गई हो। वस्तुनिष्ठ न्याय न्यायालय में जाएं, हमारे कर्म ऋणों की पुस्तक देखें। हमारी चेतना के श्रेष्ठ भागों से मिलें, आंतरिक पिता और माता।
तारांकन हमारी दिव्य माँ से मनोवैज्ञानिक मृत्यु की प्रक्रिया की पुष्टि करें। अमुक खराबी के साथ काम कैसा चल रहा है? बुद्धि के मंदिर का दौरा करें। जाँच करें कि क्या अन्य ग्रहों पर जीवन है। इस ग्रह पर स्थानों का भ्रमण करें। तारांकन यदि हमारे पास कोई साथी नहीं है तो हम अपने भीतर के देवत्व से पूछ सकते हैं कि वह कौन व्यक्ति है जो हमारे साथ अस्तित्वगत शरीरों के निर्माण में हमारी सहायता करेगा। तारांकन हम श्वेत लॉज के स्वामी से मिल सकते हैं और उनसे ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तारांकन हम सत्यापित कर सकते हैं कि जो व्यक्ति स्वयं को गुरु कहता है वो वास्तव में सच्चा गुरु है। तारांकन हम ये देखने के लिए धर्मों और गूढ़ विद्यालयों की जाँच कर सकते हैं कि क्या वे शुद्ध और अच्छे हैं। तारांकन हम ये देखने के लिए इस ज्ञान की जाँच कर सकते हैं कि क्या ये सत्य और शुद्ध है और इस पाठ्यक्रम के दौरान हम जो कुछ भी सीखेंगे उसकी पुष्टि कर सकते हैं। ये उन चीज़ों के कुछ उदाहरण हैं जिनकी हम सचित सूक्ष्म प्रक्षेपण में जाँच कर सकते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि इस तकनीक का उपयोग हमारे आत्मज्ञान और आध्यात्मिक विकास के लिए किया जाए। ये जानना भी अच्छा है कि ऐसी कई जांचें हैं जिनके लिए कुछ गुणों या धर्म की आवश्यकता होती है। इसलिए हमें एक निश्चित मात्रा में धर्म की आवश्यकता है जिसे हम दूसरों को जागृत करने में मदद करके अर्जित करेंगे। अब, आइए इस प्रथा के संबंध में मौजूद कुछ गलतफहमियों को दूर करें। उदाहरण के लिए, कुछ लोग कहते हैं कि यह एक खतरनाक प्रथा है। ये जानना महत्वपूर्ण है कि हमारी आत्मा और हमारा भौतिक शरीर चांदी की रस्सी से जुड़े हुए हैं, जो एक अटूट और विस्तार योग्य रस्सी है जो भौतिक और सूक्ष्म दोनों शरीरों को जोड़ती है और जिसे इस समय केवल मृत्यु किरण ही तोड़ सकती है। जैसा कि हमने पिछले विषय में देखा था, भौतिक शरीर की मृत्यु के बारे में, इसलिए सूक्ष्म यात्रा के दौरान कुछ खतरों के बारे में अफवाहें और मिथक अमान्य और निराधार हैं, जैसे कि हम सूक्ष्म में रह सकते हैं और वापस लौटने में सक्षम नहीं हो सकते हैं, या कि जब हम लौटेंगे तो कोई और हमारे शरीर पर कब्जा कर सकता था। उस ऊर्जावान कॉर्ड के कारण ये पूरी तरह से असंभव है। कुछ लोग कहते हैं कि इसे हासिल करना कठिन है। और सच तो ये है कि यह अभ्यास हर किसी के लिए संभव है। और यह पता चला है कि इस अवधारणा पर सटीक रूप से विश्वास करना कि यह कठिन है, हमारे लिए इसे हासिल करना कठिन बना देता है, क्योंकि हम जो मानते हैं वो हम बनाते हैं। इसलिए यदि हम इस तथ्य पर ध्यान केंद्रित करते हैं कि यह कठिन या जटिल या एक खतरनाक अभ्यास है, तो ये अवधारणाएँ हमें सफल होने से रोकेंगी।
यदि हम पहले से विश्वास करते हुए अभ्यास करते हैं कि हम इसे नहीं कर पाएँगे तो हम निश्चित रूप से नहीं करेंगे और यदि हम डर के साथ अभ्यास करते हैं तो डर हमारी पहुँच को अवरुद्ध कर देगा क्योंकि सूक्ष्म पूरी तरह से हमारी भावनाओं से संबंधित है। कुछ लोग कहते हैं कि यह केवल आध्यात्मिक रूप से उन्नत लोगों के लिए है। और यह सच भी नहीं है। हम सभी सचेतन सूक्ष्म प्रक्षेपण प्राप्त कर सकते हैं। यद्यपि आप आत्मज्ञान की अपनी प्रक्रिया में जितना अधिक आगे बढ़ेंगे, आप उतना ही अधिक गहन शोध करने में सक्षम होंगे। कुछ लोग कहते हैं कि हमें इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह कुछ नकारात्मक या शैतानी है। हालाँकि यह सच है कि ऐसे दुर्भावनापूर्ण लोग हैं जो इस अभ्यास का उपयोग बुरे उद्देश्यों के लिए करते हैं, जैसे कि अन्य लोगों से ऊर्जा चुराना। यह अभ्यास हमारे इरादों के आधार पर हमारे द्वारा दिए गए अच्छे या बुरे उपयोग के आधार पर सकारात्मक या नकारात्मक होगा। यहाँ हम आत्मज्ञान की प्रक्रिया में आगे बढ़ने और अपनी चेतना के विकास के लिए यह अभ्यास सिखा रहे हैं। इसके अलावा, हम हमेशा अपने आंतरिक अस्तित्व का मार्गदर्शन मांगते हुए इस अभ्यास को करने की सलाह देते हैं, जो ज्ञान और प्रेम का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसा करने के कई तरीके हैं, कई तकनीकें हैं जिन्हें हम लागू कर सकते हैं, इसलिए मैं उनमें से कुछ की सूची बनाऊँगा जो पूरी तरह से काम करती हैं। पहला है, एकाग्रता से। इस अभ्यास में किसी चीज़ पर ध्यान केंद्रित करना शामिल है। उदाहरण के लिए, हमारी सांस लेने की लय पर या हमारे दिल की धड़कन पर, और हमारी सारी एकाग्रता उस पर केंद्रित रहती है, जबकि हमारा भौतिक शरीर सो जाता है और हम प्रकट होने वाले लक्षणों को महसूस करना शुरू कर देते हैं। दूसरा है, कल्पना के साथ। यदि हम कल्पना करने में अच्छे हैं तो ये तकनीक एकदम सही है और इसमें किसी स्थान की सबसे ज्वलंत और विस्तृत तरीके से कल्पना करना शामिल है। उदाहरण के लिए, आप अपने लिविंग रूम की कल्पना कर सकते हैं, या आप एक समुद्र तट की कल्पना कर सकते हैं, और आप हर चीज़ की विस्तार से कल्पना कर सकते हैं, रेत की कल्पना कर सकते हैं, अपने पैरों पर रेत की अनुभूति, समुद्र, हवा, अपने पैरों पर हवा की अनुभूति, चेहरा, सूरज सूरज की गर्मी और इसे बहुत विस्तार से करने से हम अचानक खुद को उस जगह पर प्रक्षेपित पाएँगे, लेकिन सचेत अवस्था में। तीसरा है, नींद से जागना। ये तकनीक उन लोगों के लिए उत्कृष्ट है जो बहुत आसानी से सो जाते हैं। इसमें केवल लक्षणों के आगमन की निगरानी करना शामिल है जो इंगित करता है कि भौतिक शरीर सो गया है, और यदि हम खर्राटे लेते हैं तो हम जागते हुए जागते हैं, खर्राटों को भी सुना जा सकता है। वहाँ भौतिक शरीर का हम शरीर को महसूस करने पर ध्यान केंद्रित करते हैं और हमें कई लक्षण महसूस होने लगेंगे और हम महसूस कर पाएँगे कि भौतिक शरीर सो रहा है और हम सूक्ष्म शरीर में बिस्तर से उठकर बाहर निकलने वाले हैं।
ये जांचने के लिए कि हम खुले हैं, उदाहरण के लिए तैरने के इरादे से कूदना, यदि हम सूक्ष्म में हैं तो हम तैरना जारी रखेंगे, या हम एक उंगली भी फैला सकते हैं और यदि वो खींचती है तो हमें एहसास होगा कि हम सूक्ष्म में हैं। हम बिस्तर पर भी देख सकते हैं और अपने भौतिक शरीर को सोता हुआ देख सकते हैं। चौथी तकनीक है मनोवैज्ञानिक मृत्यु का अभ्यास करना। ये तकनीक बहुत अच्छी है, क्योंकि इसमें उन सभी दोषों को दूर करना शामिल है जो उस समय प्रकट हो रहे हैं, चाहे वे विचार, भावनाएँ भावनाएँ, संवेदनाएँ, चिंताएँ, भय, चिंताएँ हों, वे सभी चीजें जो हमारे दिमाग में और अंदर दिखाई देने लगती हैं, हमारा शरीर और वह हमें प्रकटीकरण को प्राप्त करने के लिए पर्याप्त रूप से ध्यान केंद्रित करने की अनुमति नहीं देता है। इसलिए जैसे ही हम इनमें से किसी भी विवरण को देखते हैं, हम अपनी दिव्य माँ से इसे खत्म करने के लिए कहेंगे और हम तुरंत एकाग्रता पर लौट आएँगे, जब तक कि हमें लक्षण महसूस न होने लगे। और आखिरी तकनीक है मंत्रों का जाप। ये संभवतः सभी में सबसे प्रभावी है। ये ध्वनि उत्सर्जित करने के बारे में है जो हमारे शरीर में एक निश्चित कंपन पैदा करेगी जो प्रकट होने की प्रक्रिया को तेज कर देगी। अब मैं चरण दर चरण अभ्यास की व्याख्या करने जा रहा हूँ और कई मंत्रों की सूची बनाऊँगा जिनका उपयोग हम सूक्ष्म प्रकटीकरण को प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं। पहला कदम सोने के लिए आरामदायक स्थिति चुनना है। लापरवाह स्थिति का उपयोग करना बेहतर है क्योंकि उस स्थिति में लक्षणों को महसूस करना आसान होता है। लेकिन अगर आपके लिए उस स्थिति में सोना असंभव है तो आप दूसरी स्थिति चुन सकते हैं। दूसरा कदम उस स्थान को साफ करना और ऊर्जावान ढंग से बंद करना है जहां हम हैं। बेलिलिंग के मंत्र के साथ कर सकते हैं और समापन हम इसे सुरक्षा के जादुई घेरे के साथ करते हैं। मैं व्याख्यान सात में इन सुरक्षा मंत्रों को सिखाऊँगा। बेलिलिन मंत्र किसी भी नकारात्मक ऊर्जा के वातावरण को शुद्ध कर देगा जो हमें अभ्यास से विचलित कर सकता है और जादू चक्र उस स्थान को बंद कर देगा ताकि वे नकारात्मक ऊर्जाएँ वापस न आ सकें। इसके साथ ही ये सुरक्षा मंत्र हमें स्लीप पैरालिसिस से बचने में भी मदद करेंगे। फिर हम अपने आंतरिक अस्तित्व से अभ्यास के दौरान हमारी सहायता करने और हमें सफल होने में मदद करने के लिए कहते हैं। और फिर हम अपने लिए एक लक्ष्य निर्धारित करते हैं जिसे हम सूक्ष्म आयाम में पहुँचने के बाद पूरा करना चाहते हैं।
फिर हम आराम करने के लिए आगे बढ़ते हैं। आराम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यह हमें एक इष्टतम स्थिति में रखता है ताकि हम सामने आने वाले लक्षणों को आसानी से महसूस कर सकें। दिमाग को आराम देने के लिए कम से कम एक मिनट तक वातावरण में दूर की आवाज़ सुनने पर ध्यान केंद्रित करें। उनके बारे में सोचे बिना या उनके साथ तादात्म्य स्थापित किए बिना। भावना को शांत करने के लिए आप गहरी सांस लेने जा रहे हैं। अपने मुँह से सांस छोड़ेंगे। जब तक आप भावनात्मक केंद्र को आराम महसूस न करें, तब तक इसे आवश्यकतानुसार कई बार दोहराएँ। भौतिक शरीर को आराम देने के लिए आप कल्पना कर सकते हैं कि हरे रंग की चमकदार रोशनी आपके दाहिने पैर से लेकर नीचे से ऊपर तक आपके शरीर के सभी हिस्सों को कैसे आराम देती है। आप इसकी कल्पना करें, इसे महसूस करें और अपने पैर को आराम करने और शांत होने का आदेश दें। तो आप शरीर के अन्य सभी हिस्सों के साथ भी ऐसा ही करेंगे। आराम करने के बाद आप उस तकनीक का उपयोग करने के लिए आगे बढ़ें जिसे आपने चुना है। यदि हम मंत्र तकनीक का उपयोग करते हैं तो ऐसे कई मंत्र हैं जिनमें से हम खुलासा प्राप्त करने के लिए चुन सकते हैं। उदाहरण के लिए, वो मंत्र है जो ध्वनित होता है।
Fa
जब हम वो ध्वनि निकालते हैं तो हम भौहों के बीच के क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करते हैं और हम वहाँ एक पिरामिड की कल्पना कर सकते हैं। एक और मंत्र जिसका हम उपयोग कर सकते हैं वो है।
La
इसके साथ हम भौहों के बीच के क्षेत्र पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन वहाँ बैंगनी रंग की रोशनी की कल्पना करते हैं। एक और मंत्र जिसका हम उपयोग कर सकते हैं वो है।
O
हृदय में केंद्रित ध्वनि भी।
O
हृदय में भी एकाग्र। ये मंत्र उन लोगों के लिए बहुत उपयोगी हैं जिन्हें आसानी से नींद नहीं आती। एक और मंत्र जिसका हम उपयोग कर सकते हैं वो है।
स्वर यंत्र में केंद्रित। यह उन लोगों के लिए बहुत उपयोगी है जिन्हें आसानी से नींद आ जाती है। सफलता पाने के लिए और भी कई मंत्र हैं, लेकिन ये बहुत प्रभावी हैं। ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि हमें प्रति अभ्यास केवल एक मंत्र का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक मंत्र में एक विशिष्ट कंपन होता है, और यदि हम एक ही अभ्यास में मंत्र बदलते हैं तो हम कंपन को मिश्रित करेंगे और यह काम नहीं करेगा। आपको धीरे धीरे मंत्र का उच्चारण करना होगा और प्रत्येक शब्दांश को लंबा करना होगा। आप मंत्र को लगभग 10 से 12 बार ज़ोर से दोहरा सकते हैं, फिर आप मंत्र को अपने मन में दोहराते रहें, जब तक कि आपको लक्षण महसूस न होने लगे। जब आपका सूक्ष्म शरीर आपके भौतिक शरीर से अलग हो रहा होता है तो आपको इनमें से कोई भी लक्षण महसूस हो सकता है। आप अपने शरीर को फूलता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप महसूस कर सकते हैं कि आप तैर रहे हैं। आप महसूस कर सकते हैं कि आपका शरीर धीरे धीरे हिल रहा है, जैसे कि आपको झुलाया जा रहा हो। आप महसूस कर सकते हैं कि आपके पैर और हाथ ऊपर उठ रहे हैं और तैर रहे हैं। आपको बिजली के कट का एहसास हो सकता है। आप महसूस कर सकते हैं कि आप तेज गति से घूम रहे हैं। आप अपने कानों के पास शोर महसूस कर सकते हैं। या आप सपने में सचेत होकर जाग सकते हैं। लक्षण महसूस होने पर हमें क्या करना चाहिए? हमें अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा और आराम करना होगा। घबराए नहीं या उत्साह महसूस न करें, बल्कि आराम करें और लक्षणों को बढ़ने दें। जब हमें लगता है कि लक्षण काफ़ी मज़बूत है तो हम जागते हैं और जांचते हैं कि क्या हम पहले से ही विभाजित हैं। हम तैरने के इरादे से कूदकर, उंगली फैलाकर या अपने हाथ से किसी चीज़ को पार करने की कोशिश करके ऐसा कर सकते हैं। यदि जाँच करने पर आपको पता चलता है कि आप अभी भी भौतिक शरीर में हैं क्योंकि आप तैर नहीं रहे थे या आपकी उंगली खींची नहीं थी तो आप बिस्तर पर लौट आएँ और तकनीक का उपयोग तब तक जारी रखें जब तक आपको दोबारा लक्षण महसूस न हो। यदि आप जाँच करने और तैरने के लिए खड़े होते हैं या अपनी उंगली को फैला हुआ देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप सूक्ष्म विमान में हैं। अपने उद्देश्य को याद रखें और उसकी ओर बढ़ें। ये सूक्ष्म प्रक्षेपण का अभ्यास है। रहस्य यह है कि जब तक आप इसे प्राप्त न कर लें, तब तक बहुत धैर्यपूर्वक अभ्यास करें। और याद रखें, चाहना शक्ति है और अभ्यास परिपूर्ण बनाता है।
अपने अगले विषय में हम व्याख्यान संख्या चार, मानव मशीन के सात केंद्रों का अध्ययन करेंगे। हम सीखने जा रहे हैं कि ऊर्जा का केंद्र क्या है, उनके कार्य क्या हैं, वर्तमान में उन केंद्रों की वास्तविक स्थिति क्या है, इन ऊर्जा केंद्रों को कैसे संरेखित और संतुलित किया जाए और हमारे पास मौजूद सबसे मूल्यवान संसाधन जो कि हमारी ऊर्जा है, का सही ढंग से प्रबंधन कैसे किया जाए। तो मिलते हैं अगले व्याख्यान में।